Today I am going to show you how to practically question with the modern examples. आज हम देखेंगे कि प्रैक्टिकली क्वेश्चनिंग कैसे करी जाती है, जो भी हमारे belief system है उसको कैसे क्वेश्चन करें और reality तक कैसे पहुंचे। प्रैक्टिकली आज हम विद एग्जांपल्स बहुत प्रिपेयर करके आया हूं, मैं आपको समझाऊंगा। So let's start. Video में जाने से पहले मैं बताना चाहता हूं कि कोई भी मोनेटाइजेशन इस चैनल पे कभी नहीं होगा, क्योंकि ये चैनल टोटली मेरे पैशन के लिए है, मेरे ग्रोथ के लिए है और आपके ग्रोथ के लिए है। तो अगर ये एड्स आ रहे हैं तो वो यूट्यूब का पंगा है, मैंने मोनेटाइजेशन कोई ऑन नहीं किया है इसमें। बहुत ही रेयर ऐसा होता है कभी आप क्लिक करो तो एड आ जाता है। इनफैक्ट मोनेटाइजेशन मुझे ऑन मिल चुका है पर मैंने नहीं किया है। मेरे दूसरे जो चैनल्स होंगे उस पर मेरा मोनेटाइजेशन ऑन है, पर इस चैनल पे कभी भी मोनेटाइजेशन ऑन नहीं होगा। So we are going to learn the art of questioning. Now the problem with the people is that they don't understand how to apply questioning in their own scenario. मतलब अपनी जिंदगी में क्वेश्चनिंग कैसे अप्लाई करें ये एक्चुअली हमें पता नहीं होता है। तो ये है पर्सन, ये है एक फिल्टर और ये है reality. ठीक है, so this is reality and this is person. मैं ऊपर का मिटा देता हूं जिससे हमें थोड़ा सा स्पेस मिल जाए। अब क्या होता है कि now when you are looking into the world, so this is, let let's say this is a vision, the person looking at reality, okay. बीच में एक फिल्टर आ जाता है जिसको हम कंडीशनिंग कह सकते हैं। ठीक है, कंडीशनिंग फिल्टर। क्या होता है कि जब हम किसी भी चीज को एज इट इज देखने की बात कर रहे होते हैं तो हम चाहते हैं कि हम इस फिल्टर के थ्रू ना देखें, राइट। तो अभी हम एग्जांपल के थ्रू मैं इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, पर ये एक इलस्ट्रेशन है जिससे आपको थोड़ा सा समझ में आए। कभी भी जब भी हम reality देखने की कोशिश करते हैं तो हम इस फिल्टर के थ्रू नहीं देखते हैं उसको। ठीक है, अब हम लेते हैं कुछ एग्जांपल्स। तो पहला एग्जांपल है belief one. What should I take? लड़के तो धोखेबाज ही होते हैं। ये बिलीफ वन है, लड़के धोखेबाज होते हैं। अब ये कैसे आ रहा है, ये स्टेटमेंट कैसे आ रहा है? ठीक है, ये स्टेटमेंट आ रहा है या तो आपकी अपनी मेमोरी से, ये किसी बंदी या बं, बंदी ही कर रही है अभी ये फिलहाल, क्योंकि लड़के बोल रही है, या तो उस मेमोरी से वो अपने एक्सपीरियंस के थ्रू इस स्टेटमेंट को अपने जिंदगी में लाई है, अभी ये सोच रही है, और या तो उसके आसपास उसने कुछ देखा है, ठीक है। तो अल्टीमेटली चाहे वो खुद के एक्सपीरियंस से बने या एनवायरनमेंट से बने, वो बनता बिलीफ ही है। So, ठीक है, मैंने बिलीफ वन लिखा है क्योंकि आगे हम और भी बिलीफ्स देखने वाले हैं। लड़के तो धोखेबाज होते हैं। अब इसकी अगर हमें reality तक जाना है तो हम इसको कैसे इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं? अब वापस अपने मॉडल पे आते हैं। ये हमारा मॉडल है, ये पर्सन है और ये reality है। ये फिल्टर यहां लगा देंगे। जैसे ही ये फिल्टर लगाएंगे तो पर्सन reality को देखेगा तो डिस्टोर्टेड reality दिखेगी उसको, ठीक है। डिस्टोर्टेड reality मतलब जो सच नहीं है, जो कह सकते हैं झूठ है। तो ऐसा इंसान जब फिल्टर, जब ये कंडीशनिंग हो जाती है कि आपने मेमोरी से भी देखा, आपने अपने एक्सपीरियंस में भी देखा, आपके एक दो तीन चार ब्रेकअप हो चुके हैं, सब में आपको धोखे मिले, ठीक है। आपने अपने दोस्तों को देखा, वहां धोखे हो रहे हैं, आपने मूवीज में देखा, मीडिया, एंटरटेनमेंट, स्टोरीज पढ़ी, बुक्स पढ़ी, कहीं से भी कुछ भी आप देखोगे, हर वो चीज जो आप पढ़ रहे हो वो इसको और पक्की कर रही है, लड़के तो धोखेबाजी होते हैं। तो अब क्या ये reality है या एक झूठ है, इसको इन्वेस्टिगेट कैसे किया जाए? लगाओ दिमाग। ये कंडीशनिंग के थ्रू, यानी ये कंडीशनिंग का मतलब क्या है? Various number of beliefs is called conditioning. तो कंडीशनिंग हमेशा reality से रिलेटेड होनी चाहिए। तो इसको कैसे पता लगाएं? मैं आपको फॉर्मूला दे रहा हूं। अगर कोई भी स्टेटमेंट, ये जो स्टेटमेंट है ये एक बिलीफ है, लेकिन अभी इसको मैं स्टेटमेंट बुला रहा हूं। अगर कोई भी स्टेटमेंट, कोई भी पूरी दुनिया में यानी 700 करोड़ पे अप्लाई होता है तो ही मान सकते हैं कि वो reality है। अगर कोई भी स्टेटमेंट कुछ लोगों पे अप्लाई होता है तो वो reality नहीं है। तो अगर हम ये कहते हैं कि लड़के धोखेबाज होते हैं, तो इसका मतलब आपका भाई, आपके पिताजी, ऑटोमेटिकली आप उनको भी बोल रहे हो। तो अगर वो धोखेबाज सच में होते तो आपकी मदर को छोड़ चुके होते, ठीक है। अब आप कहोगे नहीं नहीं वो नाइंटीज एटीज की बात मत करो, आज के जमाने के लड़के करा। एक और बिलीफ आ गया, आज के जमाने के लड़के धोखेबाज होते हैं। भैया मेरे, अगर आज के जमाने में लड़के धोखेबाज होते तो डिवोर्स रेट जो होते वो 100% होते। डिवोर्स रेट अभी 50-40% के नीचे है, ठीक है। तो कैसे तोड़ रहा हूं मैं? मैं ये स्टेटमेंट पहले अपने माइंड में देख रहा हूं, क्या ये 700 करोड़ में अप्लाइड है, तो मैं देख रहा हूं, स्कैन कर रहा हूं। तो पहले एक क्वेश्चन आया कि भाई इसको कैसे पता करें कि ये लड़के सच में धोखेबाज होते हैं कि नहीं होते हैं। ये पहले मैंने पता किया, अपने माइंड में देखा कि अच्छा ये तो चलो, मेरे माइंड ने सजेस्ट किया कि चलो जितने भी कपल्स हैं उनको स्कैन करता हूं।
तो मैंने आसपास देखा डाइवोर्स रेट 100% नहीं है, ब्रेकअप रेट 100% नहीं है। मेरे 10 में से मान लीजिए अगर 4 दोस्तों का ब्रेकअप हो रखा है धोखेबाज की वजह से, लेकिन क्या मेरी जिंदगी में, क्या आपकी जिंदगी में ऐसे कपल्स आपने नहीं देखे हैं जो जिनमें लड़के बहुत अच्छे होते हैं? तो क्या यह स्टेटमेंट झूठ है? बिल्कुल झूठ है, क्योंकि अगर यह सच होता तो ये 700 करोड़ 750 करोड़ पे अप्लाइड होता, 750 करोड़ हो चुकी जनसंख्या, अप्लाइड होता। ठीक है, जैसे ग्रेविटी है, आप सुबह उठो 4 बजे, पेन को नीचे फेंको तो पेन नीचे गिरेगा। आप सुबह 2 बजे उठो, जिस दिन आपका मूड खराब है उस दिन उठो, जिस दिन आपका मूड बहुत अच्छा है उस दिन फेंको। हम्म, तो जब भी आप फेंकोगे, कभी भी फेंकोगे, पेन नीचे ही जाएगा। तो यह सच है, यह वक्त का इस पे कोई रोल नहीं होता है। ठीक है, तो अब यहां मैं क्या कह रहा हूं, तो अब ये जो मॉडल मैंने बनाया है यहां पे, इसका क्या काम है? अब देखो कितनी इंटरेस्टिंग चीज आएगी यहां पे। जब इंसान बी वन को अपनी हकीकत मान लेता है, बिलीफ वन को, लड़के धोखेबाजी होते हैं, राइटिंग पे मेरे ध्यान मत देना, थोड़ी शुरू से खराब राइटिंग रही है। तो इस मॉडल का क्या रोल है? ये इंसान इस फिल्टर के थ्रू reality देखेगा, तो जब इस फिल्टर के थ्रू ये reality देखने की कोशिश करेगा तो इसको ऐसे ही लोग दिखेंगे जो इस स्टेटमेंट को बिलीव करते हों, इसके ऐसे ही दोस्त होंगे जो इसको रीइंफोर्स कर रहे हैं इस स्टेटमेंट को। इसके दोस्तों के साथ भी यही हुआ होगा, ये मूवीज भी वैसे ही देखता होगा। ठीक है, तो जितना ज्यादा आप इस स्टेटमेंट से रिलेटेड कंटेंट कंज्यूम करते जाओगे, लोगों के साथ कंज्यूम होते, उतना ही ये फिल्टर स्ट्रांग हो जाएगा। अब ये क्या कर रहा है, आपको reality से दूर कर रहा है। तो अब ये आदमी क्या कहेगा कि भैया ये फिल्टर ही reality है, उसकी जिंदगी में reality नाम की कोई चीज नहीं है, ये फिल्टर ही reality है। मतलब क्या कि पर्सन इस स्टेटमेंट को देख रहा है, लड़के धोखेबाज होते हैं, ये स्टेटमेंट ही reality है। तो ध्यान से पकड़ना मैंने कैसे इसको पकड़ा। अब मैं हम आते हैं कि कैसे ये Believes बनते हैं, थोड़ा इसको भी देख लेते हैं। तो मैं इसको रब कर लेता हूं जल्दी जल्दी। ऐसे इंसान की जिंदगी में आर नाम की चीज है ही नहीं, यानी reality नाम की चीज है नहीं, वो फिल्टर को ही reality माने। तो ये Believes बनते कैसे हैं? ये Believes बनते कैसे हैं? Self experience एनवायरनमेंट। तो इसको इंटरनल एनवायरनमेंट और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट भी कह सकते हैं। एनवायरनमेंट में क्या आ गया? मास, क्या बात कर रहे हैं, सोशल मीडिया, न्यूज, मूवीज, लोग, books, the people you are around with, all these things will come into environment. Self experience क्या? जो मेरे अनुभव में है, जो मैंने अभी तक, मान लो मैं 28 साल का हूं तो अभी तक जो मैंने अनुभव किया, तो मेरे 28 साल की जिंदगी में अगर मुझे 3 बार रिलेशनशिप में गया हूं और तीनों बार मुझे धोखे मिले हैं, तो ये बिलीफ स्ट्रांग हो जाएगा। अब ये बिलीफ कुछ भी हो सकता है, मान लीजिए पुराना वाला स्टेटमेंट जो हमने लिखा था, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो या तो ये एक्सपीरियंस से बनते हैं या एनवायरनमेंट से बनते हैं, ये बात याद रखिएगा। अब आते हैं दूसरी चीज पे। कोई भी चीज 700 करोड़ में नहीं अप्लाइड हो रही है, 700 करोड़ लोगों पे, तो वो reality नहीं है। अब लेते हैं बी टू। पैसा कमाना मुश्किल है, ये बी टू है। तो ये हमारा पर्सन है, ये फिल्टर है, ये reality है, ये पर्सन देख रहा है reality को, ठीक है। फिल्टर, एफटीआर, कंडीशनिंग, ठीक है। तो स्टेटमेंट क्या है? पैसा कमाना मुश्किल है, टिपिकल स्टेटमेंट है। तो क्या पैसा कमाना सबके लिए मुश्किल है या फिर दुनिया में ऐसे 10% लोग हैं जिनके लिए नहीं है? तो मुझे बताओ अब ये कैसे बना, ये स्टेटमेंट कैसे बना? क्योंकि 90% लोग झूठ बोल रहे हैं। सुबह से लेकर शाम तक जब ये 90% लोग झूठ बोल, मेजॉरिटी आपके आसपास जो है वो झूठ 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 आपको बोलती जा रही है, तो क्या होगा कि ये ऑटोमेटिकली आपके ऊपर सवार हो जाएगा। तो पैसा कमाना आसान है या फिर पैसा कमाना मुश्किल है? आप कहोगे आसान है, तो कैसे आसान है? सौ प्रतिशत लोगों के लिए तो आसान है नहीं, और 100% लोगों के लिए मुश्किल भी नहीं है, मुश्किल भी नहीं है। 700 करोड़ लोगों में सबके लिए क्या पैसा कमाना आसान है या 700 करोड़ लोगों में सबके लिए पैसा कमाना मुश्किल है? नहीं। तो reality क्या है? ना मुश्किल है ना आसान है, ये reality है। तो अब मुश्किल कैसे होता है और आसान कैसे होता है उसको बाद में देखते हैं, पहले इसको समझने की कोशिश करते हैं कि इसको investigate, how to do the questioning, ये इन्वेस्टिगेट कैसे कर रहा हूं मैं। क्या वो क्वेश्चन 700 करोड़ लोगों में अप्लाइड है? अगर है तो वो reality है, जैसे ग्रेविटी, ठीक है। तो अब मुझे ये बताओ आप लोग कि अगर मुश्किल है तो मुश्किल क्यों लगता है? एक तो है कि 90% लोग सबको मुश्किल लगता है, इस वजह से मुश्किल है, पर 10% लोग ऐसे भी हैं जिनके लिए बहुत आसान है, उनकी पैसिव इनकम आ रही है करोड़ों में।
तो क्या आसान है या मुश्किल है? ना आसान है ना मुश्किल है। तो अब आसान कैसे बनाएं? जब आपका फोकस इन 10% पे रहेगा, यानी आपका उठना बैठना इन लोगों के साथ रहेगा, तो इनकी कंडीशनिंग आपके ऊपर हावी हो जाएगी, तो यह भी आसान है में कन्वर्ट हो जाएगा। आसान है, संदीप जी वाला नहीं है, ठीक है, तो यह आसान है में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आपकी कंडीशनिंग जो कि अभी ऑटोमेटिकली है 90% लोगों के साथ उठने बैठने की है, तो ये आपके लिए मुश्किल है। इसीलिए सबके लिए मुश्किल है, क्योंकि अभी इस समय आपकी ऑटोमेटिकली उठना बैठना इन 90% लोगों के साथ है जो झूठ में रहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चनिंग की जाती है। आपको समझना होता है, लिख के डिफाइन करना होता है कि कैसे माइंड काम करता है। थोड़ा बहुत ये भी पता होना चाहिए कि माइंड की कंडीशनिंग का क्या, क्योंकि कई लोग ये भी बोलेंगे क्या फर्क पड़ता है, why should I understand, why, how does it matter if there, if, if I have a conditioned mind, how does it matter? So you need to understand some nature of the mind or characteristics of the mind first. You need to give value to that, and how your mind is working. The way your mind is working, you need to understand, because अगर वो आपको नहीं पता चला तो आप जिस गाड़ी पे सवार हो आपको ये नहीं पता क्लच कहाँ है, स्टीयरिंग कहाँ है, ठीक है। तो पैसा कमाना एक्चुअली में मैं सही बताऊं तो ना आसान है ना मुश्किल है। अब लोग कहते हैं कि आप जो मान, मान लोगे आपकी वही रियलिटी बड़ी, ये एक झूठ है, इसको भी क्वेश्चन किया जा सकता है। ये भी एक बिलीफ है कि आप जो मान लोगे आज नहीं तो कल वो रियलिटी बन जाएगी आपकी, ठीक है। मानने से कुछ नहीं होता है। बहुत लोग मान के बैठे मैं बहुत बड़ा सिंगर बनूंगा, मैं बहुत बड़ा Entrepreneur बनूंगा, 10 साल बाद मेरे पास इतना पैसा होगा। बहुत सारे टीनेजर्स हैं 18 साल के, उनके साथ मैं उठना बैठना है मेरा, तो वो लोग ऐसे ही बात करते हैं। या फिर आ, मेरे पास एक दिन स्विमिंग पूल होगा। मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा है जो केबीसी में जाने की चाह रखते हैं, एमवे बिजनेस को करके सोचते हैं कि पता नहीं क्या बन जाएंगे, जबकि कुछ होता नहीं है। तो मानने से कुछ नहीं होता है। आपका एनवायरनमेंट कैसा है, आप किसके साथ उठ बैठ रहे हो, जैसी संगत वैसी रंगत। जैसे अगर मेरे को देखो तो मैं j krishnamurti के साथ उठता बैठता हूं, sandeep maheshwari जी को देखता हूं, ठीक है, और मैं एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में पढ़ता रहता हूं, कोई भी Entrepreneur है उसके बारे में कोई केस स्टडी कर रहा हूं, हमेशा स्टीव जॉब्स हो गए, एप्पल कैसे सक्सेसफुल हुआ, ये वो, इन सारी चीजों में मैं हमेशा अपने आप को झोंक झोंकता रहता हूं। और उससे भी बड़ी चीज ये कि मैं अपने आप को हमेशा अपने अंदर एक मेरी नजर होती है वो झांकती रहती है। सबसे बड़ी चीज वो होती है, क्योंकि जो अंदर से खुद की लर्निंग होती है वो सबसे बड़ी होती है। अब कुछ ऐसे भी belief systems होते हैं जिनको आप जब क्वेश्चन करोगे तो भाई आपको कोई आंसर नहीं मिलेगा। इसमें तो तुरंत आंसर मिल गया क्योंकि ये तो इजी था कि अप्लाई करके देख लिया 700 करोड़ में अप्लाइड है कि नहीं। जैसे फॉर एग्जाम्पल spirtuality में जाने से life बेटर होती है या नहीं होती है, ये जो क्वेश्चन है, how to solve this question कि spirtuality में जाने से life अच्छी होती है या नहीं होती है।
ठीक है, तो spirtuality में जाने से लाइफ अच्छी होती है या नहीं होती है, यह आपको तब पता चलेगा। अभी कैसे पता लगा रहा हूं मैं? Spirtuality मेक्स life बेटर। क्या spirtuality हमारी जिंदगी को बेटर करता है? तो ये कैसे पता चलेगा? जब आप ये क्वेश्चन पूछोगे तो आपका माइंड आपको सुझाव देगा, सजेशंस देगा। पहला सजेशन मेरे माइंड में ये आ रहा है कि या तो मैं खुद जाके इसमें देखूं, दूसरा ये आ रहा है कि मैं लोगों जो जा चुके हैं लोग उनके बातें पढ़ूं, ठीक है, और तीसरा ये क्वेश्चन रेलेवेंट भी है अभी मेरी लाइफ में या नहीं है? क्या ये क्वेश्चन अभी रेलेवेंट है जब मेरे पास जेब में पैसे नहीं है तो? क्या मेरी जिंदगी में इतना उत्पीड़न है कि मैं अकेले बैठ नहीं पा रहा हूं? क्या मेरी जिंदगी में प्यार नहीं है, या मैं बहुत अकेला हूं, मर रहा हूं मैं? जैसे मेरी लाइफ में एक टाइम था एट द एज ऑफ 23, जब मैंने संदीप जी को देखना स्टार्ट किया था। एट दैट टाइम उन्होंने ये बोला था कि जब अंदर से आए तो ही जाना चाहिए, या फिर आप जब पहले करियर बना लो फिर जाओ। उस समय मैं थर्ड ईयर में था, तो सफरिंग मेरी जो थी वो बहुत इंटेंस थी, एक्सट्रीम इंटेंस थी। नाउ ये मत सोचो कि हर इंसान की जिंदगी में सफरिंग इंटेंस होती है, क्योंकि अगर सच में सफरिंग हर इंसान की जिंदगी में इंटेंस होती तो हर इंसान कहीं ना कहीं ढूंढ के निकल ही जाता। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको कोई पिन चुभा रहा है तो आप सब कुछ पहले छोड़ोगे, पहले आप पिन हटाओगे हाथ से कि पढ़ाई कर लूं, कर, अब नहीं नहीं पिन चुभी हुई अभी मैं पढ़ाई कर लूं, पिन चुभी हुई पैसा कमा लूं, पिन चुभी हुई ये कर लूं वो कर लूं, पहले पिन हटाओगे भाई। तो मेरी जिंदगी में इस तरीके का इंटेंसिटी थी सफरिंग की। बहुत सारे लोगों की जिंदगी में इंटेंसिटी की नहीं होती है। किसी को मां से ज्यादा प्यार मिल रहा है, किसी को अपनी वाइफ से बहुत ज्यादा, आपको किसी को पार्टनर मिल गया जो बहुत प्यार करता है, इमोशनल फीड कहीं ना कहीं से मिल रहा है, या कोई इतना इंटेलिजेंट नहीं है, बेवकूफ है, ठीक है। तो इट डजेंट मैटर कि ये क्वेश्चन हर ये ये सब्जेक्टिव हो गया है। This is a subjective thing, this is not applied to all the mass. So ऐसे क्वेश्चनिंग करनी होती है कि आपको देखना होता है कि वो क्वेश्चन मेरे लिए अभी सच में रेलेवेंट है कि मैं कुछ भी क्वेश्चन पकड़ रहा हूं अभी इस टाइम में लिए मेरे लिए क्या रेलेवेंट है। हो सकता है मेरे लिए क्वेश्चन ये हो कि आई हैव स्किल्स, अब इसको कन्वर्ट कैसे करें मनी में, हो सकता है ये क्वेश्चन हो।
कई लोगों को क्वेश्चन डिफाइंड ही नहीं होता है कि कौन सा क्वेश्चन लेना चाहिए, कौन सा क्वेश्चन नहीं लेना चाहिए। कई लोगों की जिंदगी में क्वेश्चनिंग होती ही नहीं है। 95% लोगों की जिंदगी में there is no question. They are not getting up with a question, they are not sleeping down with the question. जब क्वेश्चन ही नहीं होगा तो क्वेश्चन पे फोकस भी नहीं होगा, तो कोई सोल्यूशन भी नहीं होगा। अब ऐसे लोगों को जब एकदम से जिंदगी थपेड़ मारती है तब ये लोग उठते हैं। तो अभी ये मैंने डिफाइन किया है कि मेरे पास स्किल्स हैं, हो सकता है मैं गिटार बजाता हूं, अब मैं इसको कैसे कन्वर्ट करूं मनी में। तो आप जब इसको ढूंढोगे, ये क्वेश्चन पहले जब आपकी जिंदगी में उतरेगा ना, तो आंसर अपने आप मिलने लगेगा कि इसको कैसे कन्वर्ट करें। अभी आदमी का पता है फोकस जो है उस क्वेश्चन पे नहीं है, या आता है तो चला जाता है। फोकस जो है वो क्वेश्चन पे नहीं है। फोकस कहां पे है? नेटफ्लिक्स पे है, फोकस है डिस्ट्रैक्शंस पे, फोकस है लड़कियों पे। चलो ठीक है, लड़कियों पे फोकस है, सच्चा प्यार चाहिए आपको, चलो माना, लेकिन वहां पे पूरा टाइम फोकस है, वो भी आप नहीं ढूंढ पा रहे, उसमें भी आपने स्टेटमेंट दे दिया कि सच्चा प्यार नहीं एग्जिस्ट करता है। यह भी एक belief system बन गया। क्या इसको क्वेश्चन किया जा सकता है? सच्चा प्यार एग्जिस्ट करता है नहीं करता? What is सच्चा प्यार? डज सच्चा प्यार exist? Is it relevant to why I am seeking for that? What, why, how? So all these things has to be understood कि क्वेश्चन कौन सा रेलेवेंट है अभी मेरी जिंदगी में। तो प्रोसेस क्या है आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे प्रोसेस होता है। कोई भी आपको कुछ भी बोलता है कि 30 की उम्र तक शादी कर लो, तो ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने 35 की उम्र में करी है, लेकिन जो कहता है 30 की उम्र में शादी कर लो ना, उसके पास बहुत सारे क्वेश्चंस आंसर्स होते हैं कि क्यों करनी चाहिए 30 की उम्र की शादी। क्यों? क्योंकि आपकी जो शरीर है वो ढीला पड़ जाता है। ऐसे बहुत सारे मैंने देखा है कि बहुत सारे बेवकूफों को मैंने देखा है, मेरे खानदान में ही है, 30 के पहले नहीं करोगे तो शरीर ढीला हो जाएगा। अच्छा, तो शाहिद कपूर ने तो 34 की उम्र में करी थी। अरे वो सेलिब्रिटी है, उनकी बात अलग है। अच्छा ठीक है, क्यों उनकी बात अलग क्यों है? क्यों उनके चार हाथ हैं? वो क्या रेत खाते हैं, खाना नहीं खाते वो? नहीं नहीं नहीं, वो इंजेक्शन लगाते हैं। अच्छा इंजेक्शन आपने देखा था इंजेक्शन लगाते हुए? कोई इंजेक्शन लगाते हुए इतना फिट हो सकता है, स्टंट्स कर सकता है, इतने अच्छी अच्छी रूटीन ला सकता है अपनी जिंदगी में? और इंजेक्शन लगाते थे तो बच्चे कैसे पैदा हो गए उनके?
तो इस तरीके क्वेश्चन माइंड होना चाहिए। अभी मैं कुछ टाइम पहले गया था कहीं पे, तो उन्होंने बोला कि आपको बड़ा पता है sandeep maheshwari कहाँ जाते हैं, क्या करते हैं, उन्होंने कब कौन से सेशन में क्या बोला, क्या कैसे बोला। मैंने कहा आपको ये पता है फिर हेरा फेरी में वो जो नोटें बिछाता है कौन सी नोटें होती हैं वो? वो बोलता हाँ हजार की नोटें होती है। मैंने कहा आपको ये पता है, उसके बाद पता है क्या होता है? कहता हाँ राजपाल यादव, यादव आता है और पैसे देख के काफी ललचाता है। मैंने उनसे पूछा उसके बाद पता है आपको क्या होता है? तो बोलते हैं हाँ, वो बोलते हैं 20 लाख रुपए लेके आ, मैं दे दूंगा, डबल कर दूंगा, तो फिर राजपाल यादव लेके आता है। मैंने कहा हाँ, तो आपको ये सब कुछ पता है जो कि एकदम फालतू वेस्ट गार्बेज है, और अगर sandeep maheshwari ने किस सेशन में क्या बोला है वो मुझे पता है, तो इसमें प्रॉब्लम क्या है? What is the problem in that? So this is how you have to question. Now जो चीज मेरी जिंदगी में काम कर दे रही है वो चीज मुझे पता है, जो चीज फालतू है वो सबको पता है। मनी हाइस्ट में क्या हुआ पार्ट 1 पार्ट 2 में सबको पता है। j krishnamurti में उस बुक में फ्रीडम फ्रॉम मी में क्या बोला वो किसी को नहीं पता है। क्यों? क्योंकि उसको लूप में नहीं देखा ना। फिर हेरा फेरी हमने लूप में देखी है। क्यों देखी है? क्योंकि हमें वहां से डिस्ट्रैक्शन मिलता है। इस पे बात पे आएंगे। तो आपको I hope पता चला हो कि कैसे किसी भी belief system को सॉल्व करते हैं। कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनका आंसर इन्वेस्टिगेट करना तुरंत मुश्किल हो जाता है, कि you can not investigate immediately. और एक और चीज हमेशा याद रखो, if the answer is not there, if you are not getting the answer, you need to stick to the question. If you are not getting the answer, you need to have full attention on that question. The problem with the people is Monday they are asking the question and then they are remembering the same question after 3 months on the same Monday or Tuesday, whatever. Time is not important. Now how it, ये, ये जरूरी क्यों है? क्योंकि focus, when you are putting focus on something, that expands. So focus is equals to expansion or release. This is the magic of human mind. This is the magic of human mind actually. When you are putting focus on something, even if you are not understanding that, you stick with that question. You'll get the answer. I hope आपको समझ में आया the art of questioning. Thank you so much. And ऐसे ही और लेसन लाता रहूंगा मैं। अगर आपको कुछ भी पसंद आया हो तो इसको शेयर करना मत भूलिएगा व्हाट्सएप पे। मैं चाहता हूं लोगों को reality तक पहुंचाऊं मैं, ठीक है? और reality तक पहुंचने के लिए आपको ये वीडियो उन तक पहुंचाना पड़ेगा। इस वीडियो को और इस चैनल को मैं कभी भी किसी भी तरीके से डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मोनेटाइज नहीं करूंगा। ये चैनल मेरे लिए है, मेरी ग्रोथ के लिए है, लर्निंग के लिए, मुझे मजा आता है इसको करने में। जैसे कि आप देख रखे हैं पीछे म्यूजिक है और ये है, दोनों मर्ज हो चुके हैं, वही मेरा माइंड में भी हुआ है। <laughs> बहुत अच्छा लगा मुझे देख के actually. Thank you guys, have a nice.